फिल्म नोटबुक से बॉलिवुट में डेब्यू करने जार है आक्टर जहीर इक्बाल और कलंक अधाकारा सोनाक्षी सिन्हा के बीच लगातार नजदी कियां बढ़ रही है बॉलिवुट के गलियारों में लगातार ऐसी खबरें चल रही है कि दोनों आजकल खूब सारा वक्त एक दूसरे के साथ बिता रही है दोरों ही कलाकार सल्मान खान के करीबी है जिसका रड़िये काफी समय से एक दूसरे को जानते भी है हाला कि दोनों की दोस्ती हाल ही में गहरी हुई है जहीर इकबाल के जन्म दिन पर पहली बार लोगों को इस बात की जानकारी लगी कि ये बहुत अच्छे दोस्त बन चिके हैं जहीर के जन्म दिन पर सोनाक्षी ने उनके साथ काफी देर तक डांस किया था जिससे लोगों की आँखे खुली की खुली रह गई इसके बाद से ही दोनों के बीच दोस्ती बढ़ती जा रही है सोशल मीडिया पर सोनाक्षी सिन्हा और जहीर इकबाल की दिल लगी लगातार जारी है छाल ही में जहीर इकबाल ने सोनाक्षी सिन्हा को जन्म दिन की बधाय देते हुए लिखा था सोनाक्षी जैनती सब को मुबारक हो हैपी बर्थ जे सोना मेरा बस चलता तो आँज नाशनल हॉलिडे होता इसके साथ साथ जहीर ने एक तस्वीर भी शेर की थी जिसमें वो सोनाक्षी के साथ ही थे अगर सोनाक्षी सिन्हा की प्रोफेशनल लाइफ की बात की जाए तो वो जल्द ही करन जोहर की आने वारी फिल्म कलंक में नज़राएंगी इस फिल्म में वरुन्धवन, आलिया भट, संजेदत, आदित्य रोय कपूर और माधुरी दिक्षित जैसे कलाकार है अभी वीडियो को लाइक करें, शेर करें और अभी चानल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपटी नियूस देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ, बाई बाई